तो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका bihar civil court की प्रैक्टिस सेशन में। आज की इस वीडियो में bihar civil court peon के लिए यहाँ पर हिंदी का 18 नंबर मॉडल प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं, वो भी चक्षु पब्लिकेशन का। देखिए, इससे पहले हमने जो है 17 मॉडल प्रैक्टिस सेट करा दिया है और साथ ही साथ द प्लेटफॉर्म बुक का लगभग 22 हिंदी का जो है प्रैक्टिस सेट हमने करा दिया है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए, वहां पर आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए बिना देरी के हुए इस प्रैक्टिस सेशन को बनाते हैं और एक एक प्रश्न को बारीकी से अध्ययन करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पहला जो क्वेश्चन है वह मुहावरा से है। आपको बताना है कि त्रिशंकु होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, त्रिशंकु होना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वह होता है अधर में लटकना। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है वह है कि दिए गए शब्द का विलोम चुनिए। अब यहाँ पर देखिए टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर शब्द नहीं दिया है, शब्द यहाँ पर देना चाहिए इसको निशा। ठीक है, निशा का आपको विलोम बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स, निशा का मतलब रात होता है और रात का विलोम क्या होगा, दिन होगा। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात कर लें तो दिया है कि दिए गए वाक्य में जो रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो देखिए ये जो रेखांकित खंड है इसी को जो है प्रतिस्थापित करना है। तो अब वाक्य पढ़ते हैं, वह पिछले बरस हरिद्वार गया था। तो यहाँ पर देखिए चारों ऑप्शन में से कौन यहाँ पर रखा जाएगा। तो पिछले का यहाँ पर इसको जो है प्रतिस्थापन जो है हम यहाँ पर गत से कर दे रहे हैं। यहाँ पर जो है वह गत वर्ष हरिद्वार गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है वह है कि निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो हरी झंडी दिखाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो देखिए हरी झंडी दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ होता है, आगे बढ़ने का संकेत होना। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको बताना है कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, किस ऑप्शन में जो है माखन चोर सही तरीका से लिखा हुआ है। तो ऑप्शन डी में देखिएगा माखन चोर जो है सही तरीका से लिखा हुआ है, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। बोला है कि जिसका कोई आधार न हो उसको क्या बोला जाता है। तो जिसका कोई आधार न हो उसको निराधार बोला जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि है। आपको ये बताना है किस वाक किस वाक्य का वह भाग जिसमें त्रुटि है उसी को चुनना है। तो विज्ञान के युग ने समय की महत्व बहुत बढ़ा दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर समय की महत्व, आपको महत्व में भी जो है यहाँ पर गड़बड़ दिखाई दे रहा होगा, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है, ऑप्शन नंबर बी में जो है गड़बड़ है और यहाँ पर का की भी नहीं होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड, समय का होना चाहिए, समय का महत्व बहुत बढ़ा दिया है।
तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है कि रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। आपको बागों में डैश डैश खिलते हैं, तो बागों में क्या खिलते हैं? फूल खिलते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि जो दिए गए वाक्य में दिए गए वाक्य में वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। अब देखिए यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर देख लीजिए, लिखा हुआ है कि अर्जुन के सो यहाँ पर सोष्ठ वर्षीय, ठीक है फ्रेंड्स, वर्षीय पुत्र अभिमन्यु ने चक्रव्यूह तोड़ा। तो देखिए यहाँ पर होना चाहिए कि 16 वर्षीय पुत्र अभिमन्यु ने चक्रव्यूह तोड़ा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है वह भी रिक्त स्थान से है। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। सैनिक देश की डैश डैश करते हैं, तो सैनिक देश की क्या करते हैं? रक्षा करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। अब इसमें आपको त्रुटि चुनना है। वाक्य पढ़ लेते हैं कि लोकतंत्र एक राजनीतिक व्यवस्था है जो लोगों को सम्मान मानती है। देखिए सम्मान नहीं, यहाँ पर जो है समान होनी चाहिए, समान मानती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो है लोगों को समान मानती है, ये होना चाहिए, ये आधा म नहीं होना चाहिए, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए सोलह से ले बारह से लेकर सोलह तक की जो प्रश्न है वह यहाँ पर रिक्त स्थान को भरना है आपको गद्यांश पढ़कर। चलिए इसके बाद के क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है कि दिए गए वाक्य में जो रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो शीतल के जगह पर यहाँ पर चारों ऑप्शन में से आपको कौन रखना है, तो शीतल वायु चल रही है। शीतल का मतलब होता है ठंडक, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठंडी वायु चल रही है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। इतिहास से संबंधित है तो उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है ऐतिहासिक। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिएगा, वह है कि दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन कीजिए। अब तो यहाँ पर शब्द दिया नहीं है, मिसप्रिंट हो गया है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर शब्द यहाँ पर दिया है आपका अवगुण। ठीक है फ्रेंड्स, अवगुण दिया है। अवगुण का यहाँ पर पर्यायवाची क्या होगा, तो अवगुण का जो पर्यायवाची होगा दोष होता है। ठीक है फ्रेंड्स, असफलता होता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि है। तो चलिए अब वाक्य पढ़ लेते हैं। समूहों के लोगों की आपसी मेल मिलाप के तौर तरीके का जटिल स्वरूप ही समाज है।
अब समझिए यहाँ पर समूह के लोगो होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स, समूह के लोगो होनी चाहिए, लेकिन समूह दे दिया है इसलिए यहाँ पर गड़बड़ है। ऑप्शन नंबर बी में जो है त्रुटि है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आपको रिक्त स्थान को भरना है। पुस्तक का डैश डैश फट गया, तो पुस्तक का क्या फटता है? पाना फट जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए व्यवधान का पर्यायवाची क्या होगा, तो देखिए फ्रेंड्स व्यवधान का जो पर्यायवाची होगा बाधा होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। यहाँ पर देखिए बाधा और रुकावट ये दोनों हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर आपको सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। तो सही वर्तनी का जब चयन कीजिएगा भूलकर भूलकर देखिएगा ऑप्शन नंबर डी में जो है सही तरीका से लिखा हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा दिए गए शब्द का विलोम चुनिए। अब यहाँ पर तो शब्द दिया नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए होना चाहिए आपका असफल। असफल का विलोम क्या होता है? सफल होता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिएगा, फिर से जो है आपको यहाँ पर गद्यांश देखने को मिलेगा। गद्यांश पढ़कर जो है उत्तर देना है और पूरा जो है लगभग इसमें दस प्रश्न है। तो बस आज के लिए इतना ही। जितना भी जो हिंदी ग्रामर के क्वेश्चन थे इस सेट में उसको हमने करा दिया है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।